हेलो एवरीवन, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। KASTURBA GANDHI VIDYALAYA से लगातार रिक्रूटमेंट आ रही है और इस चैनल पे सारे डिटेल्स को आपके साथ शेयर जो है की जा रही है। इससे पहले मुझे लगता है मैंने 15 से 16 ज़िलों से आए हुए कस्तूरबा गांधी की वीडियो बनाकर अपलोड कर दी है। बाय the way, अगर आपसे छूट गया हो कि-, किसी भी ज़िले की रिक्रूटमेंट की इन्फॉर्मेशन तो आप उसे अभी भी पा सकते हो। प्लेलिस्ट में भी आप जाकर देख सकते हो सारे वीडियो को। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में भी KASTURBA GANDHI VIDYALAYA की जो रिक्रूटमेंट आ रही है उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। वन मोर थिंग, अगर आप आर्मी पब्लिक स्कूल की रिक्रूटमेंट की जानकारी लेना चाहते हो, दिल्ली पब्लिक स्कूल की जानकारी लेना चाहते हो, KVS के जो हर ज़िले से रिक्रूटमेंट आ रही है कॉन्ट्रैक्चुअल उसकी जानकारी लेना चाहते हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे प्लेलिस्ट बनाकर बिल्कुल अरेंजमेंट के साथ दे दी गई है, तो चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। क्योंकि मैंने कल ही एक कमेंट पढ़ा जिन, जिनका जो है सिर्फ एक दिन की वजह से जो है एप्लीकेशन फॉर्म वो नहीं डाल पाएंगे। कम से कम 2 से 3 दिन तो चाहिए होते हैं रजिस्ट्री में, ताकि आपके ज़िला से जो है दूसरे एक ही ज़िला में एक जगह से दूसरे जगह पे रजिस्ट्री पहुंच सके। तो इन बातों का खास ख्याल रखिए, आप अपने ज़िले में जॉब पाने के लिए इन चीज़ों को फॉलो ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और सबसे पहले मैं आपको सब्जेक्ट्स बता देता हूं किस किस सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट आई है। अगर आपका सब्जेक्ट बनता है तो ही पूरी वीडियो देखिए। सबसे पहले मैथमेटिक्स की रिक्रूटमेंट आई हुई है। इसके लिए पीसीएम से आपका ग्रेजुएशन के साथ साथ बीएड का होना ज़रूरी है, अगर आपने बीएड कर रखा है, साथ में किसी भी टेट को पास कर रखा है, I mean C TET, UP TET, Jharkhand TET, MP TET, Bihar TET, Rajasthan TET, कोई भी टेट पास होना ज़रूरी है। इन्होंने मेंशन कर दिया, देखो यहाँ पे टेट का पास होना ज़रूरी है। एक और बात, पेपर 2 का टेट पास होना ज़रूरी है, पेपर 1 यानी 1 टू 5 नहीं, इस बात का खास ख्याल रखिएगा आप। सैलरी आपको 22,000 रुपये ऑफर की जा रही है पर मंथ, फर्स्टली। सेकेंडली, यहाँ पे आपको जो उम्र सीमा है, एज क्राइटेरिया जो है वो है 25 से लेकर के कितनी 45 साल तक। अगर आप इस एज क्राइटेरिया के अंतर्गत आते हो तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम 25, मैक्सिमम 45 साल। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। अगला सब्जेक्ट है science. Z B C, Z for zoology, B for, B for botany और सी फॉर केमिस्ट्री से अगर आपके रिक्रूटमेंट, अगर आपने ग्रेजुएशन कराए तो आप अप्लाई कर सकते हो। आगे देखिए आर्ट एंड क्राफ्ट, संगीत, गृह शिल्प से रिक्रूटमेंट आई हुई है। इसके अलावा स्काउट गाइड एवं शारीरिक शिक्षा से भी रिक्रूटमेंट आई हुई है। कंप्यूटर शिक्षा यानी कि कंप्यूटर टीचर की भी रिक्रूटमेंट है, बट सैलरी थोड़ी सी जो है कम है, एक्चुअली हाफ से भी कम है, अंठानवे सौ रुपये पर मंथ दी जा रही है यहाँ पे। आगे देखिए सहायक रसोईया चपरासी की भी रिक्रूटमेंट आई हुई है। अगर आपके आसपास में किन्हीं को ज़रूरत होती है जॉब की तो उनको आप ये बता सकते हो। इक्यावन सौ पचहत्तर रुपये आपको पर मंथ सैलरी यहाँ पे प्रदान की जाएगी। आगे देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट है, कुछ जो डेट्स वगैरह की भी जानकारी हम लोग देख लेते हैं और कैसे अप्लाई करना है वो भी।
पासपोर्ट साइज़ दो फोटोग्राफ, एक चिपका देना, एक एक्स्ट्रा लगा देना आप। एक और बात, फोटो के पीछे अपना नाम जरूर लिख दें आप। साथ में हर सर्टिफिकेट में आपका सेल्फ अटेस्टेड यानी कि स्वप्रमाणित होना चाहिए, साथ में डेट जरूर मेंशन कर दें। आगे देख लीजिए कुछ और इम्पोर्टेंट बातें हैं जो कि छूटना नहीं चाहिए, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। सैलरी आपकी जो है, जो बनेगी वो ग्यारह महीने उनतीस दिन तक, यानी कि बारह साल से ठीक एक दिन पहले ये आपकी सेवा समाप्त कर दी जाती है। लेकिन आम तौर पर होता क्या है ना कि जैसे ही आपके ग्यारह महीने उनतीस दिन होते हैं तो अगले साल के लिए आपकी जॉब को रिन्यू कर दिया जाता है। आखिरी डेट कब है इसकी, तो देखिए 21 अप्रैल 2023 को रखी गई है शाम पाँच बजे तक। याद रखिएगा स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्ट्री डाक के द्वारा ही आपको भेजना है। अब देखिए इन्होंने क्या-क्या मांगा है। दो स्वप्रमाणित फोटो, समस्त अंक पत्र, प्रमाण पत्र, अनुभव अगर आपने कहीं काम किया है, टेट अगर आपने पास कर रखा है, अगर क्या आपको पास करना है तभी आप अप्लाई कर सकते हो। दो स्पीड पो, दो लिफाफे स्पीड पोस्ट अथवा रजिस्टर्ड डाक के निर्धारित डाक टिकट, यानी कि लगभग लगभग बयालीस बयालीस रुपये हर जगह मांगा जा रहा है, तो आप पैंतालीस पैंतालीस या पचास पचास की डाल सकते हो। अगर आपके ज़िले से, आपके जनपद से अगर आपके घर की दूरी ज़्यादा है तो पचास पचास के चिपका दो, कोई भी टेंशन नहीं आनी चाहिए। अब देखिए ये जो आवेदन है इसकी संख्या घट भी सकती है, बढ़ भी सकती है, यानी कि पदों की संख्या घट बढ़ दोनों सकती है। ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म। एप्लीकेशन फॉर्म आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। पहले के जितने भी पोस्ट आए हुए हैं उसके भी पीडीएफ मैंने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दी है, तो वहाँ से जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। और ये एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट रहा। और ये रिक्रूटमेंट आई कहाँ से है तो ये देख लीजिए, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कासगंज, जो कि यूपी में पड़ता है, वहाँ से रिक्रूटमेंट आ चुकी है। तो जल्दी जल्दी फटाफट अप्लाई कर लीजिए। और जिस भी जिला से आप इस वीडियो को देख रहे हैं नीचे कमेंट करके अपने जिला का नाम जरूर लिख दें और साथ में डिस्ट्रिक्ट के नाम के साथ स्टेट का नाम मेंशन कर दें, ताकि जब भी आपके जिला से रिक्रूटमेंट आए तो मैं उस पर डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए ला सकूँ। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, प्यार दिया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें, साझा करें। नए हैं आप, पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को यहाँ तक आपने देखा, फिर से आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।